नमस्कार। आज हम सब भारत की आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। पूरी दुनिया भर में हमारे देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्व शांति और विश्व कल्याण के लिए आशा और उम्मीद का संदेश दे रहे हैं। और इस उम्मीद की बुनियाद है हमारी आने वाली पीढ़ी। इस नई पीढ़ी को अच्छी शिक्षा देना, उन्हें अच्छे संस्कार देना, ये न सिर्फ आज हमारी प्राथमिकता है बल्कि ये हमारा कर्तव्य भी है। और इसकी शुरुआत होती है प्राथमिक शिक्षा से। महाराष्ट्र सरकार ने 2015 में इस परिवर्तन की नींव रखी। मात्र पाँच वर्षों के अनुभव से अब हमें भी ये विश्वास है कि सरकारी स्कूलों में भी आमूलचूल परिवर्तन लाया जा सकता है। शांतिलाल मुथा फाउंडेशन ने प्राइमरी स्कूल सिस्टम में परिवर्तन लाने के लिए मूल्य शिक्षा को मद्देनजर रखकर मूल्यवर्धन कार्यक्रम की रचना की है। प्रारंभिक काल में महाराष्ट्र में पथदर्शी प्रकल्प कार्यान्वित किया गया। इस प्रकल्प का मूल्यांकन राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा किया गया है। महाराष्ट्र राज्य ने इस सुधारित मूल्यवर्धन कार्यक्रम को अपनाकर पाँच सालों में राज्य की सड़सठ हजार सरकारी प्राथमिक स्कूलों में इसका सफलतापूर्ण क्रियान्वयन किया है। मूल्यवर्धन का मतलब है कि संवैधानिक मूल्य पहली कक्षा से बच्चों को समझाना। इसके लिए बच्चों को उनकी भाषा में समझ आए ऐसी तकनीक का उपयोग करके सहज वातावरण में गतिविधियों के आधार पर संधि का निर्माण, सहभागिता के साथ शिक्षा और सहभागिता के साथ खेल के माध्यम से चर्चा और गटचर्चा कर बच्चों में एक दूसरे के सहयोग से पढ़ना और सबको साथ लेकर चलना, ये सब बातें आसानी से आ सकती है। रचनात्मक दृष्टिकोण का उपयोग करके बच्चों को सोचने की आदत डालना, योग्य अयोग्य निर्णय लेने के लिए क्षमता विकसित करना, इसका भी इसमें समावेश किया है। अगर हम ये बातें आसानी से स्वीकारते हैं तो पूरे शिक्षा क्षेत्र में परिवर्तन हो सकता है। इससे बच्चों की सीखने की पद्धति ही बदल जाती है। इससे बच्चों में केवल मूल्य ही आत्मसात नहीं होते, वे भविष्य के शिक्षित, सुसंस्कृत, जिम्मेदार और संवेदनशील नागरिक भी बन सकते हैं। हमें इस बात की खुशी है कि माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश को एक नई शिक्षा नीति समर्पित की है, जिसमें इन सारी बातों का समावेश है और शिक्षा नीति को ज़मीनी स्तर पर उतारने के लिए उन्होंने पीएम श्री स्कूल योजना संकल्पित की है। महाराष्ट्र के सड़सठ हजार स्कूल्स, दो लाख टीचर, 45 लाख विद्यार्थी आज मूल्यवर्धन की एक्टिविटी करते आए हैं। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी, अभिभावक, हेडमास्टर्स, शिक्षक, शिक्षण अधिकारी के ऊपर इसका सकारात्मक प्रभाव होता हुआ दिखाई देता है और ये इस देश के इतिहास में एक सबसे बड़ा और सबसे सफल उदाहरण है। और अगर यह प्रयोग महाराष्ट्र जैसे प्रगतिशील राज्य में सफल हो सकता है तो निश्चित तौर पर देश भर के सभी राज्यों में ये प्रयोग सफल हो ही सकता है। यही हमारा सपना था जो अब पूरा होता दिखाई दे रहा है। मुझे विश्वास है कि देश के सभी राज्य इस कार्यक्रम को अपनाएंगे और नई शिक्षा नीति को सफल बनाएंगे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।